Bilkis Bano के 11 गुनाहगारों की रिहाई को लेकर आज Supreme Court में सुनवाई हुई। दायर याचिकाओं की सुनवाई में आज वरिष्ठ वकील Kapil Sibal ने Supreme Court से अपील की है कि सभी आरोपियों को फिर से Jail भेजा जाए। Supreme Court में गुजरात सरकार ने एक सोमवार को कैदियों की रिहाई के समर्थन में हलफनामा दायर किया था, जिसको लेकर गुजरात की बीजेपी सरकार और Pmmodi सवालों के घेरे में है। इस मामले को लेकर क्या रहा कोर्ट का रुख, देखते हैं ये रिपोर्ट।
Bilkis Bano रेप मामले के 11 आरोपियों की रिहाई के खिलाफ दाखिल जनहित याचिका पर आज Supreme Court में सुनवाई हुई। अगली सुनवाई 29 नवंबर को होगी। याचिका में कहा गया कि इस पूरे मामले की जांच सीबीआई ने की थी, इसलिए गुजरात सरकार दोषियों को सजा में छूट का एक तरफा फैसला नहीं कर सकती। वहीं इस मामले को लेकर Supreme Court ने गुजरात सरकार को भी फटकार लगाई है। दोषियों को रिहा करने पर गुजरात सरकार ने Supreme Court में हलफनामा दाखिल किया। गुजरात सरकार ने कहा कि गृह मंत्रालय से मंजूरी मिलने के बाद ही दोषियों को रिहा किया गया। रीमिशन पॉलिसी के तहत सभी दोषियों को Jail से छोड़ा गया। इस मामले में पीआईएल दाखिल होना कानून का दुरुपयोग है। किसी बाहरी व्यक्ति को आपराधिक मामले में दखल देने का अधिकार कानून नहीं देता है, इसलिए याचिका खारिज की जाए। सुनवाई के दौरान जस्टिस अजय रस्तोगी और जस्टिस सी टी रवि कुमार की पीठ ने आदेश दिया कि गुजरात सरकार के दायर जवाब सभी पक्षों को उपलब्ध कराए जाएं। पीठ ने कहा कि गुजरात सरकार ने एक काउंटर दायर किया है, सभी वकीलों को जवाबी हलफनामा उपलब्ध कराया जाए। याचिकाकर्ता सुभाषिनी अली की ओर और अन्य की ओर से पेश हुए Kapil Sibal ने Supreme Court में जस्टिस अजय रस्तोगी और जस्टिस सी टी रवि कुमार की बेंच से कहा, मेरा मानना है कि उन 11 दोषियों को Jail में होना चाहिए। Supreme Court ने गुजरात सरकार के हलफनामे के बाद याचिकाकर्ताओं को अपना पक्ष रखने के लिए समय दिया है और इस मामले की अगली सुनवाई की तारीख 29 नवंबर दी है। इस मामले में कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि लाल किले से महिला सम्मान की बात, लेकिन असलियत में बलात्कारियों का साथ। प्रधानमंत्री के वादे और इरादे में अंतर साफ है। पीएम ने महिलाओं के साथ सिर्फ छल किया है। Rahul Gandhi के साथ ही कांग्रेस पार्टी ने भी बिल्किस मामले पर Pmmodi की खामोशी पर भी सवाल खड़े किए हैं। db live ki report.